वेलकम दोस्तों, हम डिस्कस करेंगे बीपीएससी सड़सठवीं पीटी परीक्षा जो 8 मई 2022 में हुई थी, जो रद्द हो गई थी, उस परीक्षा के 150 प्रश्नों को हम यहाँ डिस्कस करेंगे, जो आगामी अड़सठवीं पीटी परीक्षा जो 12 फरवरी को प्रस्तावित है, उस परीक्षा के लिए बहुत उपयोगी होगा। इंग्लिश में प्रश्न आपके स्क्रीन पर डिस्प्ले करेंगे और हिंदी में उनको पढ़ते हुए हम इसका समाधान करेंगे। पहला प्रश्न डिस्कस देरी न करते हुए पहले प्रश्न पर आते हैं। पहला प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति कार्यपालिका को नियम विनिमय बनाने के लिए प्रत्यायोजित शक्ति से संबंधित है? तो पहला ऑप्शन है इसमें कार्यकारी विधान पे समिति, अधीनस्थ विधान पे समिति, तीसरा है प्रशासकीय विधान पे समिति, चौथा है प्रत्यायोजित विधान पे समिति। तो इसका जो सही आंसर है वो सही आंसर जो है वो है option number B, committee on subordinate legislature, मतलब अधीनस्थ विधान पे समिति। अगला प्रश्न है आर्टिकल 300 जो है, अनुच्छेद 300 जो भारतीय संविधान का है वो किससे संबंधित है? मुकदमे और कार्रवाई से, सरकारी ठेकों से, महान्यायवादी से, व्यापार वाणिज्य पे प्रतिबंध से। तो इसका जो सही उत्तर है वो है option number A, suit and proceeding, suit and proceeding, मुकदमे और कार्रवाई से। अगला प्रश्न नंबर तीन देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, भारत में न्यायिक प्रणाली किस पर आधारित है? ऑप्शन नंबर एक है संविधान, ऑप्शन नंबर बी है नियमित कानून की उचित प्रक्रिया, ऑप्शन नंबर तीन है परंपरा, ऑप्शन नंबर डी है कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया। तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर डी है, ऑप्शन नंबर डी है the procedure established by the law, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया। अब हम प्रश्न चार को डिस्कस करेंगे। प्रश्न नंबर चार जो है, किस राज्य में पहला लोकायुक्त स्थापित हुआ था? तो पहला लोकायुक्त जो था स्थापित हुआ था महाराष्ट्र में। कहाँ पे स्थापित हुआ था? महाराष्ट्र में। पहला लोकायुक्त महाराष्ट्र में स्थापित हुआ था। प्रश्न नंबर पाँच है, ए एस आनंद 1990 के दशक में के अंत में किस पद पर कार्यरत थे? ऑप्शन नंबर ए नियंत्रक महालेखा परीक्षक, ऑप्शन बी भारत के मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन सी मुख्य सतर्कता आयुक्त, ऑप्शन डी महान्यायवादी। तो इसका जो सही आंसर है वो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। इसका सही जो आंसर है चीफ सॉरी इसका जो सही आंसर है chief justice of India, option number B. अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः कह रहा है कि निम्नलिखित में से क्या संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? तो प्रश्न ऑप्शन है इसका पुस्तकालय, ईंधन चारा, ऑप्शन सी ग्रामीण खेल, ऑप्शन डी तकनीकी प्रशिक्षण। तो जिसका जो सही आंसर है वो है रूरल स्पोर्ट। क्या आंसर है इसका सही आंसर? Rural sport.
अगले प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न नंबर सात जो है, संविधान के अनुच्छेद 113 के अनुसार, संविधान अनुच्छेद 113 के अनुसार वार्षिक बजट में कितनी अनुदान की मांगें संसद में पेश की जाती हैं? तो इसका जो सही उत्तर है वो है 109। इसका सही उत्तर है 109। 109 मांगें जो होती हैं वो वार्षिक अनुदान में, वार्षिक बजट में जो है डिमांड की जाती है। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है कि किस वर्ष राष्ट्रीय विस्तार सेवा को प्रारंभ किया गया था? तो राष्ट्रीय विस्तार सेवा जो है, ये प्रश्न पहले भी पूछा जा चुका है। राष्ट्रीय विस्तार सेवा जो है उन्नीस सौ तिरपन में स्टार्ट की गई थी। तो ये जो प्रश्न, इसका सही उत्तर ऑप्शन ए है उन्नीस सौ तिरपन। क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है कि राज्य विधान परिषद के सदस्य निम्नलिखित में से किस श्रेणी से नहीं चुने जाते हैं? तो चारों ऑप्शन को देखने के बाद इससे पता चलता है कि मेंबर ऑफ जो लोकल बॉडीज़ होती हैं वो इसको इलेक्ट करती हैं, टीचर्स भी इलेक्ट करते हैं, ग्रेजुएट्स भी इलेक्ट करते हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट इलेक्ट नहीं करते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो इंडस्ट्रियलिस्ट है। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है कि भारतीय प्रशासन में विभाजन प्रणाली, स्प्लिट सिस्टम जो है वो किससे संबंधित है? तो स्प्लिट सिस्टम जो संबंधित है इन सभी विकल्पों में ऑप्शन नंबर सी पॉलिसी और इम्प्लीमेंटेशन से। किससे संबंधित है? पॉलिसी और इम्प्लीमेंटेशन से। तो इसका सही आंसर है option number C policy and implementation. अब हम डिस्कस करते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह, जो इलेवन नंबर क्वेश्चन है। इलेवन नंबर क्वेश्चन थोड़ा बड़ा दिया है, लेकिन हम एक एक तथ्य को इसमें समझते हुए आगे बढ़ेंगे। हिंदी में मैं पढ़ता हूँ। भारत के वित्त आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। वित्त आयोग एक संविधिक निकाय है, स्टैट्यूटरी बॉडी। दूसरा है, संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत वित्त आयोग स्थापित है। वित्त आयोग द्वारा की गई सिफारिशें प्रवृत्ति में केवल सलाहकार हैं। पहला वित्त आयोग 1950 में स्थापित किया गया था। तो इसमें जो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, दो और तीन सही है इसमें। एक तो आर्टिकल 280 के तहत इसकी स्थापना की जाती है और इसकी जो अनुशंसाएं होती हैं, सिफारिशें होती हैं, वो केवल जो है सलाहकारी प्रवृत्ति की होती हैं। ये फर्स्ट कमीशन जो सेटअप किया था 1950 में, ये गलत है और पहला भी गलत है। ये जो है संविधिक निकाय नहीं है, ये संवैधानिक निकाय है, निकाय है।
अब हम डिस्कस करते हैं प्रश्न नंबर 12 को। क्वेश्चन नंबर 12 जो कह रहा है वो ये कह रहा है कि बेयर नेसेसिटीज इंडेक्स बीएनआई के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन कह रहा है कि आर्थिक सर्वेक्षण ग्रामीण और शहरी स्तरों पर बेयर नेसेसिटी इंडेक्स के साथ आया है। बीएनआई सभी राज्यों के लिए 2018 के लिए ही बनाया गया है। बीएनआई 26 संकेतकों पर आधारित है। बीएनआई में 6 आयाम होते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो आंसर है ऑप्शन ए, पहला और तीसरा। इसमें पहला सही है, economic survey has come up with the bare necessities index at the rural and urban levels. The BNI has been created for all states for 2018 only. ये गलत है इसमें दूसरा ऑप्शन। तीसरा है BNI is based on 26 indicators, ये ऑप्शन सही है। 6 डायमेंशन ये गलत है। तो इसका सही आंसर है ए। तो अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 को। 13 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बिहार में कृषि और ग्रामीण विकास के लिए किस प्रकार के बैंक स्थापित करने का प्रस्ताव है। Which type of bank is propose to be stabilise for agriculture and rural development in Bihar. तो इसके ऑप्शन नंबर ए जो है वो कृषि विज्ञान बैंक है, ऑप्शन नंबर बी है कृषि यंत्र बैंक है, ऑप्शन नंबर सी कृषि विकास बैंक है, ऑप्शन नंबर डी कृषि उत्थान बैंक है। तो इसका जो सही आंसर है वो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी कृषि यंत्र बैंक। कृषि यंत्र बैंक जो है वो एग्रीकल्चर रूरल डेवलपमेंट के लिए बिहार में स्टेबलाइज करने के लिए प्रस्तावना की गई है, इनकी प्रस्तावित है। अब, अब क्वेश्चन नंबर 14 को देखेंगे। 14 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि 2019 में बिहार के मानव विकास सूचकांक का मान क्या था। तो इसमें ये ऑप्शन दिए हैं, इनमें से कोई ऑप्शन जो है इसका सही आंसर नहीं है, अतः हमारा ऑप्शन इसमें से हो जाता है option number E. Option number E, इसका ऑप्शन नंबर ई ठीक है। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है 2021-22 के दौरान बिहार में राजकोषीय, राजकोषीय घाटा किस प्रकार अनुमानित है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। क्या सही है इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, 22,511 करोड़। अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 जो है वो आ, क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 16 में कहा है कि डिजिटल बिहार कार्यक्रम के तहत कौन से छात्र 2021-22 में कंप्यूटर शिक्षा और प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे। तो इसमें दिया है ऑप्शन नंबर ए पांचवी कक्षा के सभी छात्र, ऑप्शन नंबर बी है छठी कक्षा के सभी छात्र, ऑप्शन नंबर सी है सातवीं कक्षा के सभी छात्र, ऑप्शन नंबर डी है आठवीं कक्षा के सभी छात्र। तो इसका जो सही उत्तर है वो नन ऑफ more than one and above, E option इसका सही है, क्योंकि इसमें जो है पांचवीं से लेकर आठवीं तक के सभी छात्रों को सम्मिलित किया गया है। अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 16 को। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशों के अनुसार 2021 से 26 तक केंद्रीय करों के विभाज्य पूल में बिहार को कितना हिस्सा प्राप्त हुआ है? तो इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर क्या है, कमेंट बॉक्स में आप बताएं। ऑप्शन नंबर ए है इसका, 4.12%। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 को। क्वेश्चन नंबर 18 कहता है इनमें से कौन से पंद्रहवें वित्त आयोग का सदस्य नहीं है? तो देखिए इसमें ऑप्शन नंबर एक है Ashok Kumar Lahiri, option number B है Sudipto Mondal, option number C है Ramesh Chandra, option number D है अजय नारायण झा। तो इसका जो सही उत्तर है वो है option number B, Sudipto Mondal जो है वो पंद्रहवीं वित्त आयोग के सदस्य नहीं हैं। अगला प्रश्न हम डिस्कस करेंगे प्रश्न नंबर 19। 19 नंबर का जो क्वेश्चन है वो डिस्कस करेंगे कि हाल के केंद्रीय बजट में फाइनेंस मिनिस्टर ने बीमा क्षेत्र में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश एफडीआई की सीमा को वर्तमान में बढ़ाकर कर दिया है। तो इसका जो सही आंसर है वो सबको पता होना चाहिए, बहुत चर्चा में रहा है ये करंट न्यूज में। तो इसका जो सही आंसर है वो 74%, 74% जो है वो सही आंसर है। अब हम क्वेश्चन नंबर 20 को डिस्कस करेंगे। 20 नंबर जो क्वेश्चन है उसका वो कह रहा है कि केंद्रीय बजट 2021 के अनुसार राजकोषीय घाटा 2021-22 में सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत आकलन किया गया था? तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर डी 6.8, जो था यूनियन बजट में राजकोषीय घाटा 21-22 के सकल घरेलू उत्पाद का 6.8% था। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 21, 21। 21 क्वेश्चन कह रहा है कि आर्थिक विकास का सबसे अच्छा सूचकांक किसके द्वारा प्रदान किया जा सकता है? तो इसका जो सही आंसर है वो option number B, growth in per capita capita real income from year to year, यानी प्रतिवर्ष प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में वृद्धि जो होती है वो इसका सूचकांक है। 22 प्रश्न जो है वो कह रहा है कि स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के द्वितीय चरण को किस समय अवधि के दौरान लागू किया जाना है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, 20 से 21 और 24 से 25।
क्वेश्चन नंबर तेईस, क्वेश्चन नंबर तेईस कह रहा था इन, कह रहा है इनमें से कौन राष्ट्रीय विकास परिषद का हिस्सा नहीं है? तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, एक से अधिक। राष्ट्रीय नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल में नीति आयोग के जो सचिव है वो भी होते हैं, प्लानिंग कमीशन इंप्लीमेंटेशन से भी होते हैं, नीति आयोग के वाइस चेयरमैन भी होते हैं। तो इस प्रकार इसका ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वो option number E, none of the above and more than one of the above. अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 को। क्वेश्चन नंबर 24 एक मैचिंग है, इसमें एक तरफ जो है सूची दी है कुछ आयोगों की, दूसरी तरफ जो है वो किससे संबंधित थे उनकी सूची दी गई है। तो पहला ए जो है सरकारिया आयोग, सरकारिया आयोग किससे संबंधित है? सरकारिया आयोग जो संबंधित है वो केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित है। ये देखो इससे केंद्र राज्य संबंधों से। और सी रंगराजन समिति जो है वो review of the methodology for the measurement of poverty, गरीबी से संबंधित है, गरीबी से संबंधित है। और जो पारेख समिति है, पारेख समिति है इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग से, पारेख समिति इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग। नरसिंहन समिति जो है वो बैंकिंग सेक्टर से संबंधित है, नरसिंहन समिति बैंकिंग सेक्टर से संबंधित है। इस प्रकार ये ऑप्शन इसका ए सही हो जाता है। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 को। 25 क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित राज्यों पर विचार करिए। पहला है पंजाब, दूसरा उत्तर प्रदेश, तीसरा आंध्र प्रदेश, चौथा पश्चिम बंगाल। भारत में चावल उत्पादक राज्यों के रूप में उपर्युक्त के सही आरोही क्रम को चुनिए, असेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग ऑर्डर की बात करी जा रही है तो असेंडिंग ऑर्डर की केस में हम, हमारा जो सही ऑप्शन होगा option D, Andhra Pradesh, Punjab, Uttar Pradesh, West Bengal. West Bengal में सबसे अधिक, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उसके बाद पंजाब, उसके बाद आंध्र प्रदेश। अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 26 को, 26। तो ये जो 26 क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में इतिहास की कुछ घटनाएँ दी गई हैं, इनको पूछा गया है कि कौन सी घटना सबसे पहले हुई थी। तो इसमें जो इसका जो सही आंसर है वो क्रिप्स मिशन का जो आगमन हुआ था, अराइवल ऑफ क्रिप्स मिशन, वो सबसे पहले हुई थी। ये 1942 में हुई थी। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन भी हुआ था, लेकिन ये सितंबर के आसपास हुआ था और इससे पहले क्रिप्स मिशन आया था। तो अब अगला प्रश्न हम डिस्कस करेंगे। अगला प्रश्न था 26 जो है वो ये है कि उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? तो इसका सही उत्तर सबको पता होगा, जवाहरलाल नेहरू जो थे इसके अध्यक्ष थे। अट्ठाईसवां प्रश्न हम डिस्कस करेंगे। अट्ठाईसवां प्रश्न कह रहा है who is not related to the Champaran Satyagraha 1917 AD. 1917 के चंपारण सत्याग्रह सत्याग्रह से संबंध से कौन संबंधित नहीं था? तो इसका जो सही आंसर है राम मनोहर लोहिया। राम मनोहर लोहिया जो है वो चंपारण सत्याग्रह से संबंधित नहीं थे। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 29। 29 क्वेश्चन कह रहा है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के एक नेता कुंवर सिंह किस स्थान से संबंधित थे? तो सबको पता है ग्वालियर से कोई इनका मतलब नहीं था, झांसी से कोई मतलब नहीं है, मेरठ से कोई मतलब नहीं, जगदीशपुर आरा जो है डिस्ट्रिक्ट में जगदीशपुर पड़ता है वो जगह जो है इनसे संबंधित थी। अब हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इनमें से कौन हजारीबाग जेल से फरार हो गए थे? तो इसका आंसर भी सबको पता है, जयप्रकाश नारायण जी जो थे वो हजारीबाग जेल से दिवाली के दिन जो है फरार हो गए थे। अब क्वेश्चन नंबर 31, 31 क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1922 में आयोजित गया अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे? तो गया अधिवेशन के जो जो अध्यक्ष थे वो चितरंजन दास थे। कौन थे? चितरंजन दास। चितरंजन दास गया अधिवेशन के अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर बत्तीस जो है 32, वो कह रहा है कि 1946 में बनी आंतरिक सरकार में राजेंद्र प्रसाद के पास कौन सा विभाग था? तो ये भी बहुत आसान प्रश्न है और इसका सही जो उत्तर है फूड और एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री जो थी वो राजेंद्र प्रसाद जी के पास थी। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 33। 33 बहुत आसान प्रश्न है, कई परीक्षाओं में पूछा जाता है और इतिहास में कहीं ना कहीं पूछ लिया जाता है ये प्रश्न। तो ये प्रश्न जो है कि इस प्रश्न में गदर पार्टी की स्थापना कहाँ पे हुई थी? तो गदर पार्टी की स्थापना San Francisco United State of America में हुई थी। कब हुई थी? 1913 में। उन चौंतीसवां प्रश्न ये कहता है कि 1905 में सर्वेंट ऑफ सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये जो की गई थी गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 35, अनहैप्पी इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो अनहैप्पी इंडिया जो पुस्तक है वो लाला लाजपत राय द्वारा लिखी गई है। इस option number C is the correct answer. Question number 36, who participated in all the three round table conferences? सभी तीनों गोलमेज सम्मेलनों में किसने भाग लिया था? तो इसका जो सही आंसर है doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar ने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में प्रतिभाग किया था।
अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 36 को। Who stabilise Indian Association in 1876? तो इसका जो सही आंसर है वो है सुरेंद्रनाथ बनर्जी। सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने ही इंडियन एसोसिएशन की स्थापना 1876 में की थी। अच्छा, अगला प्रश्न हम डिस्कस करेंगे। अगला प्रश्न है, in which country was the honorific honorific Netaji applied to the name of Subhash Chandra Bose? सम्मान सूचक नेताजी शब्द किस देश में जोड़ा गया था? तो इसका जो सही उत्तर है वो है जर्मनी। जर्मनी में जो है ये जोड़ा गया था। अब हम डिस्कस करते हैं अपना प्रश्न नंबर उनतालीस। प्रश्न नंबर उनतालीस जो है बहुत, ये भी प्रश्न जो है सामान्य प्रश्न है इतिहास का, और इस, इसमें ये चार विकल्प दिए गए हैं कि चटगांव शस्त्रागार धाबे से संबंधित कौन था। आर्मरी रेड जो हुई थी चटगांव की, उसके संबंधित जो थे सूर्य सेन थे। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन डी है। Option D Surya Sen is the correct answer. अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी। इन अम, आनंद मठ, बंकिम चंद्र चटर्जी ने आनंद मठ में किस विद्रोह का उल्लेख किया है? तो ये जो है सन्यासी विद्रोह का। इसका जो सही आंसर है सन्यासी विद्रोह का उन्होंने उल्लेख किया है। अब ये 41 जो क्वेश्चन है ये मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है, इसका सॉल्यूशन मैं अलग से एक वीडियो बना के कर दूंगा। मैं अब केवल यहाँ आंसर डिस्कस कर देता हूँ। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी है। इसका जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी है। और 42 का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है। 43 जो क्वेश्चन है इसका ऑप्शन नंबर बी है, ऑप्शन नंबर बी है। और जो 44 क्वेश्चन है इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। 45 जो क्वेश्चन है इसका जो ऑप्शन जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर सी। और 46 जो है इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर बी। 47 जो क्वेश्चन है इसका जो आंसर है वो सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी।
48 नंबर जो क्वेश्चन है इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर सी 10। और 49 जो क्वेश्चन है इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर बी। और जो क्वेश्चन नंबर 50 है इसका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 51 पे। 51 जो है वो साइंस का क्वेश्चन है। साइंस के क्वेश्चन में ये कहा गया है, ये पूछ रहा है इस प्रश्न में कि निम्न में से कौन सा विकल्प गलत है। गलत है। हम एक एक विकल्प को पढ़ते हैं और उसके साथ में डिसाइड करेंगे कौन सा विकल्प। Atom is electrically neutral due to the presence of proton and electron inside the nucleus. Inside the nucleus proton, neutron, electron नहीं होते हैं, तो ये पहला ऑप्शन ही इसमें गलत है। Option A is correct. अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, question number 52, select the incorrect statement out of the following. इनमें से गलत कथन पर चयन करना है। एक एक प्रश्न, एक एक को हम डिस्कस करते हैं। Cotton is suitable to use as clothing in summer because it is absorb moisture, correct. Polycarbonated is used to making CDs, correct. Option C, acrylic is also called artificial silk as it is prepared from cotton but has shine like silk. Acrylic को कृत्रिम रेशम नहीं कहा जाता है, ये ऑप्शन गलत है। Teflon is used to coating non sticky kitchen ware, ये सही है, तो इस ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा answer. Acrylic is not is called artificial silk, ये गलत है, आर्टिफिशियल सिल्क नहीं कहा जाता है इसे। क्वेश्चन नंबर 53, 53 कह रहा है कि which of the following statement, statement about graphite and diamond is true. कौन कौन से हैं भैया देखेंगे। पहला, पहला ऑप्शन है कि उनके पास एक जैसी क्रिस-, क्रिस्टलीय संरचना है, गलत है बिल्कुल, कोई क्रिस्टलीय संरचना समान नहीं है। बी, उनकी कठोरता समान है, गलत। सी, उनकी विद्युत चालकता समान है, ये भी गलत। They can undergo the same chemical reaction, ये सही है ऑप्शन। तो इसका ऑप्शन सही कौन सा है, डी। अब हम डिस्कस करते हैं अपना, अ, क्वेश्चन नंबर 54, निम्नलिखित में से कौन सा तरलीकृत पेट्रोलियम गैस का मुख्य घटक है? तो इसका जो मुख्य घटक की बात कर रहा है वो ब्यूटेन होता है, लेकिन, अ, ब्यूटेन होता है, लेकिन इसमें जो है प्रोपेन भी पाया जाता है, तो इसका ऑप्शन ई भी हो सकता है। तो इसका ऑप्शन ई हो सकता है, क्योंकि आयोग ने इसकी कोई ऑफिशियल की नहीं दी है, लेकिन इसका ऑप्शन ई भी संभावित है। लेकिन एक में एक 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 कीवर्ड है मेजर, जो मेजर कीवर्ड है, मेजर कीवर्ड की वजह से इसमें ब्यूटेन आंसर होगा इसका। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 55। पानी मिट्टी से जड़ों में जिस भौतिक प्रक्रिया द्वारा गुजरता है उसे कहा जाता है डिफ्यूजन, ट्रांसपिरेशन, एब्जॉर्प्शन, ऑस्मोसिस। तो सही आंसर इसका है डी ऑप्शन, ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस इसका सही आंसर है। अब हम देखते हैं प्रश्न नंबर छप्पन, फिफ्टी सिक्स। बायोडिग्रेडेबल अपशिष्ट को आमतौर पर जिसकी मदद से उपयोगी पदार्थों में बदला जा सकता है वह है बैक्टीरिया। वैसे जो है बायो जो चेंज करते हैं वो बैक्टीरिया वायरस दोनों कर दे, करते हैं, लेकिन उसमें ये पूछा गया है कि इसमें एक कीवर्ड दिया है जो हमें इस प्रश्न को हल करने में बड़ा हेल्प करता है, वो ये है यूजफुल सब्सटेंस, उपयोगी पदार्थों में, तो इसका आंसर बैक्टीरिया होगा। अब हम डिस्कस करते हैं अगले प्रश्न पे। अगला प्रश्न है 56, रात के समय यह सलाह दी जाती है कि पेड़ के नीचे ना सोएँ क्योंकि पेड़, ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन क्या है कि they liberate less amount of oxygen, नहीं, इसका कोई मतलब नहीं। They liberate harmful gases at the night, ये भी नहीं मतलब। They liberate carbon dioxide, that is the answer. Carbon dioxide जो है मुक्त करते हैं, इस वजह से इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड का लिबरेशन। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 55, 58। 58 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कीटभक्षी पौधे मिट्टी में किसकी कमी से उगते हैं? Insectivorous plants grow in the soil soil in deficiency in nitrogen. Nitrogen the correct answer. Nitrogen की कमी से जो है कीटभक्षी पौधे जो है अपनी नाइट्रोजन की आपूर्ति कीटों के भक्षण से करते हैं। 59 क्वेश्चन ये कह रहा है कि पौधे का तना पौधे के सभी हिस्सों में भोजन, भोजन वितरित करने में तथा में मदद करता है, भोजन के भंडारण में, स्टोरिंग फूड करता है, शेपिंग इन द प्लांट करता है, रेस्पिरेशन फोटोसिंथेसिस नहीं। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी होगा। ए और बी सही है इसमें, रिस्टोरिंग द फूड भी करता है और शेपिंग प्लांट्स भी करता है। तो इन, इन सबको हम इन, इन, इन सबको देखने के बाद हम इस निष्कर्ष पे पहुंचते हैं कि इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन सी है। अब हम डिस्कस करते हैं अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 क्या कह रहा है कि in transfusion blood must be, uh, compatible not only in blood type but also in, क्या कह रहा है कि आधान, आधान ट्रांसफ्यूजन में रक्त न केवल, रक्त न केवल रक्त के प्रकार से बल्कि डॉट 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 में भी संगत होना चाहिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है आर एच फैक्टर। इसका आंसर सही क्या है? R H factor. R H factor, R H positive, R H negative, ये फैक्टर्स होते हैं। ये रीसेस नामक बंदर में सबसे पहले सर्च किए गए थे। अब हम क्वेश्चन, अ, डिस्कस करेंगे अपना 61। Pituitary gland is located in, in, in brain, in brain. Right answer is brain. अब हम डिस्कस करते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 62। 62 कह रहा है कि गर्भ में भ्रूण के विकास को जानने के लिए निम्नलिखित किरणों, ऑब्लिक तरंगों, रेज एंड वेव्स में से किसका उपयोग किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर है वो है अल्ट्रासोनिक वेव, अल्ट्रासाउंड होता है। क्या होता है? अल्ट्रासाउंड। तो अल्ट्रासोनिक वेव से जो है भ्रूण की फैट, फेटस, फेटस की स्थिति को हम पता करते हैं। अब हम डिस्कस करते हैं question number 63। The universal acceptor blood group is, universal acceptor सार्वभौमिक स्वीकार्य रक्त समूह कौन सा है? रक्त समूह है ए बी। ए बी ऐसा रक्त समूह है जो सभी के द्वारा सभी का ग्रहण कर लेता है, सर्वग्राही जिसे बोलते हैं। और डोनर कौन होता है? ओ होता है donor. Pneumonia is the infection of nerves, blood, skin and lungs. तो इसका जो करेक्ट आंसर क्या है बताएं कमेंट बॉक्स में। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा लंग्स। निमोनिया जो है लंग्स को इन्फेक्ट करता है। अगला क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 क्या कहता है कि दर्पण के सामने खड़े एक व्यक्ति को अपना प्रतिबिंब अपने से बड़ा लगता है। A person standing in front of the mirror finds his image larger than himself. This implies that the mirror is, mirror is, the answer is concave. अवतल दर्पण, अवतल दर्पण, अवतल, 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 अवतल दर्पण, अवतल दर्पण।
अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है कि एक पंखा गर्मी के मौसम में आराम की अनुभूति पैदा करता है क्योंकि, पहला ऑप्शन है fan supplies cool air, no this is not correct. Next is our body indicates more heat in air, no. The conductivity of air increase, no. Our perspiration evaporates rapidly, that is the correct answer. D option is correct. Hindi में बता देता हूँ, हमारा पसीना तेजी से बाष्पित हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 67, क्वेश्चन नंबर 67 को हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 67, अ, कह रहा है कि रात के समय खुले आकाश में तारों के टिमटिमाने को किससे समझा जा सकता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा refraction, refraction of the light, प्रकाश का अपवर्तन, प्रकाश का अपवर्तन। प्रकाश जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो उसका जो है, उसकी किरण जो है अविलंब से झुक जाती है या दूर हट जाती है। इस, इस घटना को जो है रिफ्रैक्शन या जो अपवर्तन कहते हैं। अगले प्रश्न को पे आते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि हाइड्रोजन बम किसके सिद्धांत पर कार्य करती है? तो हाइड्रोजन बम काम करती है अनकंट्रोल्ड फ्यूजन रिएक्शन पे। Option number B is correct, option number B is correct. Hydrogen bomb किस पे आधारित है? अनकंट्रोल्ड फ्यूजन रिएक्शन, अनियंत्रित संलयन प्रतिक्रिया पे। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 69। क्वेश्चन नंबर 69 कह रहा है कि food gets cook faster in the pressure cooker because, pressure cooker में खाना जल्दी पक जाता है क्योंकि temperature start boiling at the high temperature due to the high pressure. B option is the correct, B option is the correct answer. Water start boiling at the high temperature due to the high pressure. अब डिस्कस करते हैं question number 70। If the door, if the doors of refrigerator are left open for the few hours then the room temperature will be decrease, increase, remaining same, decrease only in the area in the, uh, when vicinity of the refrigerator, none of the above, more than one of the above. तो सही आंसर इसका हो जाएगा इंक्रीज। करेक्ट आंसर क्या होगा? इंक्रीज। ज़्यादा पोर्शन को ठंडे करने के लिए कंप्रेसर को ज़्यादा काम करना पड़ेगा, जिसकी वजह से हीट जनरेट ज़्यादा होगी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, बढ़ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 71, एक बर्फ का टुकड़ा पानी से लबालब भरे बीकर में तैर रहा है, जब बर्फ पूरी पिघल जाए तब क्या होगा? क्या होगा? The water level will not change, water level will not change, the water level will not change. Option D is correct. Option number 72, question number 72, which of the following is not correctly matched. इनमें से कौन सा करेक्टली मैच्ड नहीं है? तो इनमें जो करेक्टली मैच्ड, अ, है, वोल्ट मीटर से पोटेंशियल डिफरेंस नापा जाता है, एम-, एमीटर से इलेक्ट्रिक करंट मापा जाता है, पोटेंशियोमीटर से इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स मापा जाता है, गैल्वेनोमीटर से इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस नहीं मापा जाता है, इससे मापा जाता है डायरेक्शन ऑफ द इलेक्ट्रिसिटी। तो इसलिए ये option D is the correct answer. Correctly not matched में क्या आएगा? गैल्वेनोमीटर जो है वो इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस को मेजर नहीं करता है। क्वेश्चन नंबर 73, 73, 73 क्वेश्चन कह रहा है कि यदि एक पंख, एक रबड़ की गेंद और एक लकड़ी की गेंद निर्वात में एक समान ऊंचाई से स्वतंत्रता पूर्वक एक साथ गिर रहे हैं तो, तो, तो क्या होगा? तो इसमें ऑप्शन नंबर डी जो है वो करेक्ट रहेगा। All the three will be reach at the ground together. Means बात हो रही है हमारी, कहाँ हो रही है बात? वैक्यूम की। वैक्यूम की वजह से ऐसा होगा, वैक्यूम की वजह से ऐसा होगा कि सा, जो सारी तीनों चीज़ें हैं बिना किसी, अ, मास और, अ, वेट के, अ, जो है समान रूप से गिरेंगी। अगला प्रश्न है 74, 74 कह रहा है जब दिन में, जब दिन में पानी पर साबुन की फिल्म दिखाई देती है तो वह सुंदर रंग दिखाती है, इस घटना का कारण क्या है? तो इस घटना का कारण है इंटरफेरेंस ऑफ द लाइट, प्रकाश का व्यतिकरण, प्रकाश का व्यतिकरण। इसका जो सही आंसर है वो इंटरफेरेंस ऑफ द लाइट, प्रकाश का व्यतिकरण इनका, इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 75, 75 कह रहा है a mass number of a nucleus is the sum of the number of neutron and proton, that is correct answer. The sum of the number of neutron and proton जो होता है वो मास नंबर कहलाता है, द्रव्यमान संख्या। द्रव्यमान संख्या क्या कहलाती है? Sum of numbers of neutron and protons. अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 76। 76 कह रहा है which of the following is the main ingredient of cement, main ingredient of cement. तो ये क्या है? लाइमस्टोन। लाइमस्टोन जो है वो main ingredient of the cement है। लाइमस्टोन क्या है? Main ingredient of the cement. अब हम डिस्कस करेंगे question number 77, isotopes of an element differ in. एक तत्व के समस्थानिक अलग-अलग होते हैं, किसमें होते हैं? द मास नंबर में। किसमें होते हैं? मास नंबर में, द्रव्यमान संख्या में जो है वो अलग-अलग होते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 78, वह ताप बिंदु जिस पर ठोस, द्रव और गैसीय अवस्थाएँ एक साथ रह सकती हैं कहलाता है ट्रिपल पॉइंट। ट्रिपल पॉइंट क्या कहलाता है? ट्रिपल पॉइंट। ट्रिपल पॉइंट पे जो है एक ठोस, द्रव और गैसीय अवस्था में एक साथ रह सकता है, कोई भी मैटर जो है वो एक साथ रह सकता है ट्रिपल पॉइंट पे। और अगला क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एल्युमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण अयस्क, the most important ore of the aluminium is the bauxite. Bauxite क्या है? बॉक्साइट एल्युमिनियम का सबसे महत्वपूर्ण ओर्स है। क्वेश्चन नंबर डिस्कस करेंगे 80। 80 में कहा है निम्नलिखित में से किस विलयन के पीएच का मान 7 से अधिक होता है? तो ये जो होता है बेसिक जो सॉल्यूशन होता है, क्षारीय विलयन जो होता है उसका पीएच वैल्यू जो है वो 7 से अधिक होती है।
अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 81। 81 क्वेश्चन कह रहा है कि on which date did the India begin its 2 year term as non permanent member of the UN Security Council. Bharat ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के एक स्थायी सदस्य के रूप में अपना 2 साल का कार्यकाल किस तारीख को शुरू किया था? तो इसका जो सही आंसर है 1 जनवरी 2021। अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं। अगला प्रश्न है कि which country exported Sputnik 5 Covid vaccine to India. किस देश ने भारत को स्पुतनिक 5 कोविड वैक्सीन का निर्यात किया है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है रसिया। रसिया इसका जो है सही उत्तर है। 83 क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। 83 क्वेश्चन कह रहा है कि Joe Biden has assumed office as the 46 pres-, 46 president of America. इसका ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए सही है। 46 में प्रेसिडेंट है जो बिडेन। 84 क्वेश्चन है कि who was the foreign chief guest in the Republic Day parade in 2021। तो इसका जो सही आंसर है वो ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं। बोरिस जॉनसन को, अ, इनवाइट किया गया था लेकिन कोविड की वजह से इसको जो है स्थगित कर दिया गया और 2022 में भी कोई नहीं था और 2022 में भी कोई विशिष्ट अतिथि नहीं था रिपब्लिक डे पे। 85 क्वेश्चन कह रहा है कि यूएन में भारत का स्थायी प्रतिनिधि कौन है? तो इसका जो सही आंसर है इसमें से T S Tirumurti, T S Tirumurti, T S Tirumurti is the permanent representative of India in UN. <coughs> Sorry. According to 2011 census which district of Bihar has more women than man. ज-, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार के किस जिले में पुरुषों में पुरुषों से ज़्यादा महिलाएँ हैं? ये सीधे सीधे लिंगानुपात पूछ रहा है आपसे, तो गोपालगंज का जो लिंगानुपात है वो बिहार में सर्वाधिक है। अगला प्रश्न है, बिहार विधान परिषद की पहली बैठक किस वर्ष बुलाई गई थी? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, दो हजार, वो उन्नीस सौ तेरह में। 1913 में जो है बिहार विधान, अ, जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है उसकी फर्स्ट सिटिंग बुलाई गई थी। Rashmi Kumari from Bihar is A oblique N, क्या है? A international cricketer, an international cricketer, an international carrom champion, football player, chess player, none of above and more than one of the above. तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, international carrom champion. जो रश्मि कुमारी है वो इंटरनेशनल कैरम चैंपियन है।
अगले प्रश्न पे आते हैं। The digital India award, Bihar सरकार को डिजिटल इंडिया अवार्ड 2020 किस लिए दिया गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number D, providing service to people stranded outside Bihar during Covid nineteen lockdown. Covid nineteen lockdown के दौरान बिहार के बाहर फंसे लोगों को सेवाएं प्रदान करने के लिए बिहार सरकार को 2020 में डिजिटल इंडिया अवार्ड दिया गया था। Question number 90, question number 90 कह रहा है how many seats are reserve for SC candidates in the Bihar legislative assembly. इसका जो सही आंसर है वो है 38, ऑप्शन नंबर ए 38 है। इसको याद रखेंगे आप लोग। बिहार की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है उसमें एससी के लिए आरक्षित सीटें जो हैं 38 हैं, 38 जिले भी हैं बिहार में। अब हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे 91। 91 क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार में पंचायत निकायों में महिलाओं को 50% आरक्षण किस वर्ष प्रदान किया गया? तो इसका सही आंसर है 2006 से। 2006 से 50% रिजर्वेशन मिला पंचायती राज बॉडीज में बिहार सरकार के द्वारा महिलाओं को। अब 92 क्वेश्चन कह रहा है कि झारखंड बनाने के लिए बिहार को किस वर्ष विभाजित किया गया? तो 2000 में विभाजित किया गया। ये कब विभाजित किया गया था? 2000 में। 93 क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार में वर्ष 2021-22 के लिए पेश किए गए बजट में प्रस्तावित नया मंत्रालय किस पर केंद्रित है? तो ये होगा कौशल और उद्यमिता विकास, option number D, skill and entrepreneurship development. Option number C is correct, option number D is correct answer. 94 question कह रहा है बिहार में मानव विकास उप मिशन के अंतर्गत कितने विभाग शामिल हैं? How many departments are covered under the human development sub mission in Bihar. तो इसमें आंसर इसका जो है वो 7 जो है उप मिशन शामिल हैं उसमें। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 95 को। 95 कह रहा है from which the district of Bihar was the Garib Kalyan Rozgar Abhiyan launched by the prime minister in 2020 that is Khagaria. Khagaria district से ये जो कैंपेन शुरू किया था गरीब कल्याण रोजगार अभियान, ये शुरू किया था पीएम ने, मोदी जी ने। अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं कि Covishield, the Covid vaccine of the India which is approved by the W H O is manufactured by, किसके द्वारा मैन्युफैक्चर्ड हो रही है? तो इसका जो सही आंसर है Serum Institute of India, Serum Institute के द्वारा। किसके द्वारा? सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा।
अगला प्रश्न है 97, what is the length of Atal tunnel Rohtang Himachal Pradesh? Atal सुरंग रोहतांग हिमाचल प्रदेश की लंबाई कितनी है? इसकी तो जो सही लंबाई है वो 9.02 किलोमीटर है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि in which year was the railway budget merge with the general budget in India? General budget के साथ रेलवे बजट को मर्ज कब किया गया था? तो इसका जो सही आंसर है 2017, 17 में क्या किया था, रेलवे बजट को मर्ज कर दिया गया था जनरल बजट के साथ। अब हम डिस्कस करते हैं question number 99, what is the purpose of citizenship amendment act 2019? To remove Bangladeshi illegal immigrant, नहीं नहीं। To identify genius Indian citizen, नहीं। To check border infiltration by the foreigners, नहीं। To grant citizenship to the prosecuted minority group of the Afghanistan, Bangladesh and Pakistan, that is answer D is the correct answer. To Afghanistan, Bangladesh और पाकिस्तान में उत्पीड़ित अल्पसंख्यक समूहों को नागरिकता प्रदान करना इस अमेंडमेंट जो नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 का उद्देश्य है, वो उद्देश्य है। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 100। 100 क्वेश्चन कहता है कि सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट संदर्भित है। नई दिल्ली में एक IT park का निर्माण, एक आम केंद्रीय सचिवालय के साथ एक नई संसद, प्रधानमंत्री और उपराष्ट्रपति के आवासों का निर्माण, नई दिल्ली में एक वाणिज्यिक क्षेत्र का निर्माण, सभी मंत्रियों के लिए आवासों का निर्माण, उपयुक्त में से कोई नहीं, उपयुक्त में से एक से अधिक। तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B, construct construction of a new parliament and prime minister and vice president's residence along with the common central secretariat. अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न जो है वो ये कह रहा है कि जम्मू और कश्मीर राज्य के विभाजन के बाद बने किस केंद्र शासित प्रदेश की अपनी कोई विधायिका नहीं है? तो that is Ladakh. Ladakh की कोई अपनी विधायिका नहीं है। अगला प्रश्न है, अ, 2021 के लिए अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ A I F M, A I F F men's football player of the year award दिया गया है। कौन से फुटबॉलर को दिया गया है? ये दिया गया है संदेश झिंगन को। संदेश झिंगन को। ये किसको दिया गया है? ऑप्शन नंबर बी, संदेश झिंगन को। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 103 पे। क्वेश्चन नंबर 103 क्या कह रहा है?
प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना किस तारीख को शुरू की गई थी? तो नन ऑफ द अबव, कि इनमें से कोई नहीं, इसका सही आंसर हो जाएगा। Option number, question number 104, 104 कह रहा है कि ओलंपिक 2000, ओलंपिक 2021 में भारत के लिए स्वर्ण पदक किस खेल में जीता गया था? तो ये जुवेलाइन थ्रोन में फेंका गया था, जुवेलाइन थ्रो में, यानी भाला फेंक में, भाला फेंक में ये किया गया था। गोल्ड नीरज चोपड़ा को मिला था गोल्ड मेडल जुवेलिन थ्रो में, यानी भाला फेंक में। How many medals has been won by the India in the Tokyo Paralympic? Paralympic Tokyo में भारत ने कितने पदक जीते थे? तो भारत ने जो पदक जीते थे वो टोटल जीते थे 19 पदक, 19 पदक जीते थे भारत। अगले प्रश्न को हम डिस्कस करते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि भारत ने किस तारीख को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता संभाली? तो अध्यक्षता संभाली है 1 अगस्त 2021 को। इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 107। 107 में जब अमेरिका ने अफगानिस्तान से अपने सैनिकों को निकाला तो काबुल छोड़ने वाला अंतिम अमेरिकी सैनिक कौन था? तो इसका जो सही आंसर है वो है major general Chris Donahue, option number C, option number C major general Chris Donahue, जो अंतिम काबुल छोड़ने वाले अंतिम अमेरिकी सैनिक थे। इसके बाद हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 108। 108 क्वेश्चन कह रहा है कि which French company supplied Rafale fighter jet to India? तो ये है Dassault Aviation, Dassault Aviation, Dassault Aviation, Dassault Aviation ने सप्लाई किया था फाइटर जेट की। टू अब 109 क्वेश्चन है। 109 क्वेश्चन कह रहा है गलवान घाटी में भारतीय और चीनी सैनिकों के बीच झड़प कब हुई थी? तो ये डेट पूछा है इसने, तो ये इसका सही आंसर है जून 2020 में। कब हुई थी ये? जून 2020 में। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन 110। 110 है पेगासस, पेगासस स्पाईवेयर किस देश ने विकसित किया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, इजराइल के द्वारा जो है विकसित किया गया था। अब हम डिस्कस करेंगे question one triple one, one one one, forward bloc किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो ये सबको पता है, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा फॉरवर्ड ब्लॉक को स्थापित किया गया था। अगला है अंतरिम सरकार के वित्त मंत्री कौन थे? अंतरिम सरकार के जो वित्त मंत्री थे वो लियाकत अली खान थे, मुस्लिम लीग से संबंधित थे ये। Who took the lead of the Santhal rebellion, rebellion of 1855? Sidhu और कानू, सिद्धू एंड कानू जो थे उन्होंने संथाल विद्रोह को लीड किया था।
Who invited Gandhi ji to come to the Champaran? Champaran आने के लिए गांधी जी को इनवाइट किसने किया था? राम कुमार शुक्ल ने, राजकुमार शुक्ल ने। राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को चंपारण आने का आमंत्रण दिया था। बोध गया में किसे ज्ञान प्राप्ति हुई थी? तो गौतम बुद्धा को हुई थी। Option B is correct answer, option B is correct. Who established a branch of Anushilan Samiti in Patna in two thousand in nineteen thirteen AD? This is Sachindra Nath Sanyal. Sachindra Nath Sanyal जो थे, इन्होंने अनुशीलन, अनुशीलन समिति की शाखा 1913 में पटना में स्थापित की थी, सचिंद्रनाथ सान्याल ने। क्वेश्चन नंबर डिस्कस करेंगे अब हम वन वन सेवन। वन वन सेवन कह रहा है कि बिहार समाजवादी पार्टी 1931 का गठन किसने किया था? तो ये किया था फूलन प्रसाद वर्मा और जयप्रकाश नारायण ने। फूलन प्रसाद वर्मा और जयप्रकाश नारायण ने। Option number B is correct answer. अब हम डिस्कस करते हैं where is the Sher Shah tomb located. Sher Shah का जो मकबरा है वो कहाँ पे स्थित है? शेरशाह का मकबरा जो है वो सासाराम में स्थित है। सासाराम जो है रोहतास जिले का जिला मुख्यालय है। सासाराम में शेरशाह का मकबरा स्थापित है। क्वेश्चन नंबर 119 है, ये भी इतिहास से संबंधित है। Which of the following Harappan site in Gujarat? Gujarat में कौन सी हड़प्पा की साइट है? तो गुजरात में जो हड़प्पा की साइट है वो लोथल है, भोगवा नदी के किनारे पे। भोगवा नदी के किनारे पे लोथल एक जो है डकयार्ड था, बंदरगाह था, और ये गुजरात में स्थित है। अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं, who was the founder of Chola dynasty? Chola वंश का संस्थापक कौन था? तो चोला वंश का जो संस्थापक था वो था विजयालय। विजयालय जो था वो चोला वंश का संस्थापक था। Who was the president of first Buddhist council? First Buddhist council के जो प्रेसिडेंट थे, अध्यक्ष थे, प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष वो थे महाकश्यप। महाकश्यप जो थे वो प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे। अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं। अगला प्रश्न है वन वन टू, किरातार्जुनीय पुस्तक किसने लिखी है? ये भारव ने लिखी है। भारव की किरातार्जुनीय।
डी ऑप्शन इसका जो है करेक्ट आंसर है। अब क्वेश्चन नंबर 123, 123 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the Qutub Minar was completed by, Qutub Minar किसके द्वारा कंप्लीट की गई थी? तो इल्तुतमिश के द्वारा। कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसे स्टार्ट किया था और इल्तुतमिश ने इसको, इसको फाइनलाइज किया था। अब question number 124, who was the founder of the Vijayanagar empire? Vijayanagar empire का फाउंडर कौन था? Harihar Bukka. Harihara Bukka was the founder of, Harihar Bukka was the founder of Vijayanagar empire in south. अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 125। 125 भी जो है वो हिस्ट्री से संबंधित है। किस मुगल शासक के समय में सर थॉमस रो भारत आया था? तो जहांगीर के समय पे आया था। किसके समय पे आया था? जहांगीर के समय पे आया था। अगला प्रश्न है, Ain Akbari was written by the Abul Fazl. Ain Akbari किसने लिखी है? अबुल फजल ने लिखी है। सीधा सीधा प्रश्न है। इतिहास के प्रश्न बहुत कठिन इसमें नहीं पूछे गए हैं। अगर इतिहास में थोड़ा सा मेहनत किए रहे होंगे तो अच्छा स्कोर इसमें गेन कर सकते हैं। और बिहार पीसीएस में हमेशा से इतिहास जो है एक बहुत ऐसा विषय रहा है जो कि अंकदायी विषय है और जिसके बाद पीटी में बड़ी हिंड्रेंस को पार किया जा सकता है। चलिए हम अगले प्रश्न को डिस्कस करते हैं। अगला प्रश्न हमारा ये कह रहा है कि Ryotwari system was the first implemented. Ryotwari system जो है वो पहली बार कहाँ पे लागू की गई थी? तो ये व्यवस्था जो लागू की गई थी तो वो म-, मद्रास में लागू की गई थी, मद्रास में। तो मद्रास में इसको लागू किया गया था। अगला प्रश्न है 128, एक अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को किसके द्वारा प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के रूप में वर्णित किया गया है? First Indian war of the independence. ये बी डी सावरकर ने कहा है। किसने कहा है ये? बी डी सावरकर ने। अगला प्रश्न है the first women president of the Indian National Congress. First women, first women पूछी है, नॉट फर्स्ट इंडियन वुमेन। क्या पूछा है? The first, keyword first women president, not Indian. तो इसमें जो सही आंसर होगा वो एनी बेसेंट। एनी बेसेंट जो थी वो सबसे पहले बनी थी, उसके बाद सरोजिनी नायडू बनी थी। सरोजिनी नायडू भारतीय प्रथम महिला प्रेसिडेंट थी। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न कहता है who started the general Bahishkrit Bharat. Bahishkrit Bharat journal किसने शुरू किया था? तो ये किया था बाबा साहेब अंबेडकर जी ने। ये किसने किया था? बाबा साहेब अंबेडकर जी ने आरंभ किया था बहिष्कृत भारत।
इसके बाद हम अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं, जो प्रश्न नंबर है 131। ये इतिहास से संबंधित, वो भूगोल से संबंधित प्रश्न है और इसका जो है करंट से भी संबंध है। पट्टी सीमा परियोजना निम्नलिखित में से किन नदियों के एकीकरण से जुड़ी हुई है? Pattiseema project is associated with the integration of the which of the following rivers. तो इसका सही आंसर हो जाएगा कृष्णा एंड गोदावरी। क्या आंसर हो जाएगा इसका? इसका होगा कृष्णा एंड गोदावरी। कृष्णा और गोदावरी नदियों से पट्टी सीमा परियोजना जुड़ी हुई है। इसके बाद हम अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित कौन, निम्नलिखित में से कौन से कथन एस्कर और ड्रमलिन के संबंध में है? पहला है एस्कर क्रूड बेडेड बजरी और रेत की लकीरें हैं। Esker are ridges of crudely bedded gravels and sands. Drumlin ज़्यादातर बोल्डर और मिट्टी के बने होते हैं। अंडे की टोकरी स्तराकृति एस्कर युक्त इलाकों की विशेषता है। और चौथा है जबकि एस्कर ग्लेशियरों की धाराओं द्वारा निर्मित होते हैं, ड्रमलिन ग्लेशियरों की क्रियाओं से उत्पन्न होते हैं। तो इसका जो सही आंसर है पहला, दूसरा और चौथा, तीसरा इसमें गलत है। Basket of eggs topography is the characteristic of terrain with esker. ये, ये जो ऑप्शन है ये गलत है इसमें, ये जो ऑप्शन दिया गया है ये ऑप्शन गलत है। बाकी सभी ये सही है, ये सही है और ये वाला सही है। इस तरह से हमारा ऑप्शन वन टू और फोर, वन टू और फोर, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 133 को। भूमिगत कोयले का दहन किस राज्य में होता है? तो ये कोयलांचल मूवी में भी दिखाया गया है, आप लोग ने पे देखे होंगे, नहीं भी देखेंगे तो कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। झारखंड के जो झारखंड में झरिया जो इलाका है वहाँ पे भूमिगत जो कोयला है उसका जो है कंब्यूशन यानी दहन होता रहता है। ठीक है, अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है हमारा, which district of Bihar has mica deposits. Bihar के किस जिले में अभ्रक के भंडार हैं? तो अभ्रक के भंडार जो है बिहार में कहाँ पे हैं? गया जिले में। बिहार में गया जिले में अभ्रक के भंडार हैं। अगला प्रश्न है, सोन और गंगा नदी का संगम बिहार के किस जिले में होता है? तो सोन और गंगा का जो कॉन्फ्लुएंस होता है वो होता है पटना में। कहाँ होता है? पटना में। इसके बाद हम डिस्कस करते हैं question number 136, the river Damodar, Kol और सुवर्णरेखा नदियां निम्नलिखित में से किससे निकलती हैं? तो ये छोटा नागपुर पठार से निकलती है। सीधी सी बात है, ये उधर क्षेत्र में है। लॉजिकल क्वेश्चन है, इसको आप मैप से भी इंट्यूशन डेवलप करके सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 137, 137 क्वेश्चन ये कह रहा है कि बिहार का पहला रामसर, रामसर स्थल कौन सा है? तो ये है कंवर झील। ये क्या है? कंवर झील।
कंवर झील जो है वो पहला रामसर साइट है बिहार की। Brahmayogi hill, Brahmayoni hill, Brahmayoni hill is located in which district of Bihar? तो ये जो है कहाँ पे है? गया में। कहाँ पे है ये? गया में। बिहार के किस जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं? तो बिहार के किस जलवायु क्षेत्र में सबसे अधिक जिले हैं? तो बिहार के किस जिले में है बताएं? तो बिहार के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में। क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूं क्वेश्चन, ये क्वेश्चन नंबर 139 है। बिहार के किस जलवायु बिहार के किस कृषि जलवायु क्षेत्र में सर्वाधिक जिले हैं? तो ये जो इसका सही आंसर है वह नॉर्दर्न वेस्ट एरिया में, नॉर्दर्न वेस्ट एरिया में, नॉर्दर्न वेस्ट एरिया में सर्वाधिक जो है हाईएस्ट नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स हैं नॉर्दर्न वेस्ट वाले कृषि जलवायु क्षेत्र में, एग्रो क्लाइमेट जोन में। क्वेश्चन नंबर 140, 140 कह रहा है geodesy is the science of that D twelve deals with, किसके साथ करती है जियोडेसी? तो जियोडेसी जो है वो पृथ्वी के आयाम की माप से है, measurement dimension of the earth से। Theory of continental drift was developed by, किसके द्वारा दी गई थी theory of? A Wegener, A Wegener ने ये जो है ड्रिफ्ट, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट की थ्योरी दी थी। अगला प्रश्न है सुंडा ट्रेंच किस जीव के, किस द्वीप के समांतर है? तो सुंडा ट्रेंच जो है वो जावा द्वीप के समांतर है। किसके समांतर है? जावा के। क्वेश्चन नंबर 143, एक प्रभावी कोरियोलिस बल किसके कारण होता है? तो ये होता है रोटेशन ऑफ द अर्थ के कारण, ये रोटेशन ऑफ द अर्थ के कारण होता है। Which of the following countries does not have a land border with the Dead Sea? Dead Sea के साथ, मृत सागर के साथ किसकी भूमि सीमा नहीं बनती है? तो ये लेबनान की नहीं बनती है। किसकी नहीं बनती है? लेबनान की। अगला जो है प्रश्न 145, इल्मेनाइट जो भारतीय तटीय रेखा के साथ व्यापक रूप से वितरित है किसका खनिज है? इल्मेनाइट जो भारतीय तटीय रेखा के साथ व्यापक रूप से वितरित है किसका खनिज है? तो ये खनिज है टाइटेनियम का। किसका? टाइटेनियम का।
अब 146 प्रश्न को डिस्कस करते हैं। छियालीस प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित तुलना के आधार पर हिमालयी नदियों की प्रायद्वीपीय नदियों से तुलना करें। अधिकांश हिमालयी नदियां बारहमासी हैं। हिमालय नदियों की ढाल प्रायद्वीपीय नदियों की तुलना में अधिक खड़ा है। प्रायद्वीपीय नदियां हिमालयी नदियों की तुलना में अपने रास्ते में अधिक क्षरण का कारण बनती हैं। तो इनमें से पहला और दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही है, तीसरा ऑप्शन गलत है। क्षरण का कारण सबसे ज़्यादा हिमालयी नदियां बनती हैं। तो इसका जो सही विकल्प है वो ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका सही विकल्प है। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 147। 147 कह रहा है कि गंगा के मैदान को डॉट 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 के रूप में वर्णित किया गया है। तो इसको बोलते हैं जियो सिंक्लाइन, जियो सिंक्लाइन। गंगा के प्लेन को जियो सिंक्लाइन कहा जाता है। अगला प्रश्न डिस्कस करते हैं 148, which of the following is the fresh water lake. Fresh water lake कौन कौन सी है? तो फ्रेश वाटर लेक इनमें कौन कौन सी है? बुलर झील भी है और लोकटक झील भी है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इसका ऑप्शन नंबर ई, इसका सही विकल्प हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। अब हम डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर 149। 149 में कह रहा है which of the following planets has the least density. सबसे कम घनत्व किस ग्रह का है? सबसे कम घनत्व जो है इन सभी में जो दिए ग्रह हैं इनमें सबसे कम घनत्व है सैटर्न का। शनि का जो है वो घनत्व कम है, किसका? शनि का। ठीक है, अब कुछ लास्ट इस प्रश्न पत्र का आखिरी प्रश्न यह है कि what, what is the most famous feature of Chiria, famous feature of Chiria located in West Singhbhum. West Singhbhum, पश्चिमी सिंहभूमि में स्थित चिरिया की सबसे प्रसिद्ध विशेषता क्या है? तो चिरिया की सबसे प्रसिद्ध विशेषता है आयरन ओर माइनिंग। क्या है? आयरन ओर माइनिंग। तो इस प्रकार हमने जो है इस प्रश्न पत्र सी के जो हैं जो पुनर् जो रद्द परीक्षा हुई थी 8 मई 2022 को 67वीं प्रारंभिक परीक्षा बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित, उस परीक्षा के सभी 150 प्रश्नों को हमने यहाँ पे सॉल्व, सॉल्व किया है, सबको डिस्कस किया है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए लाइक और सब्सक्राइब करें, जिससे कि हम और नए-नए शैक्षिक वीडियो आपके लिए उपलब्ध करा सकें। धन्यवाद। जय भारत।